जो दिखता है वो बिखता है और पूरा इतिहार साक्षी है इस बात का देश नहीं विश्विस्तर पर सभी देशों में सभी घटनाओं में कि कि किसी भी बात को अगर गलत बातरी है उसको लगातार प्रचारित करते रहना तो वो सही से दो जाती है क्योंकि ये जो प्रचार प्रशार संसकार कल्चर बेवस्थाएं बना रखी हैं वो निश्यत रूप से समाज मनुस्ष के जीवन में देश में और विश्व में उसका महत्पूरिस्थान है क्योंकि जो कुछ भी लोगों ने प्रचार कर दिया अच्छा या बुरा तो देश के 99% लोग हम देश के ही ने कहें दुनिया के कहें लेकिन हम देश की बात इसलिए कर रहे हैं कि अंतराश्ती इस्तर पर समझदार लोग कम हैं तो वो साइद न समझ पाएं वो लिमिटेड लोग हैं तो जो हमारे देश के लोग हैं वो बिना किसी सत्य और असत्य को समझे किसी भी चीज पर अपना निल्लय दे देते हैं ये इस सवाराश्त देश के अंदर कोई दुरबाग नहीं हो सकता है क्योंकि सत्य क्या है सत्य को जानने के लिए थोड़ा उसके लिए प्रतिच्छा करनी परती है उसका रिशर्श का काम है कि सत्य है कि सत्य है और रिशर्श करने वाले विवेग शी लोग सत्य और सत्य को समयने वाले कहीं मुश्किल से समाज익 विवस्ता में एक जार में एक आदमी होता है क्योंकि अधिकान्स लोग रट्यू ही बातों में और दूसरे की फैलाई गई बातों पर विश्वास कर लेते हैं अपना चिंतन और मंथन करते ही नहीं ये बहुत गंभीर मुद्दा है कि चिंतन मंथन वही करता है जो उसमें गहराई में उतरता है चाहे कानून बने चाहे समाज की ब्युश्थाएं बने चाहे कोई भी प्रबंधन के नियम कानून बने इसलिए ये मीडिया का रोल है गलत सही प्रचार करना जो प्रचार में आ गया वो निश्तित रूट से आगे अपना प्रबाव जमाता है तो इसी में मीडिया हम इसलिए सी गहराई में गए हैं कि लोग हलके पन में ले ले लेते हैं गहराई में नहीं तुरते हैं कि मीडिया का क्या रोल है तो जो गलत चीज़ को परचार कर रहे हैं लोग और वो सही बात को दवा रहे हैं तो इसमें एक मीडिया हमारा OVC, CST जिनकी आवादी देश में 90% है यही लोग पूरे देश का जो भी भजट है उसमें अधिकांस टेक्स देते हैं जिनके टेक्स के माध्यम से ही टेक्स का मतलब होता है जो आपको GST कह देते हो या जो भी आप सामान ख़ईते हो उस पर कई तरह का टेक्स लगा होता है उसमें लाश्ट में GST भी लगती है GST तो बाद में आती हैं से पहले कई टेक्स लगे होते हैं कई वार लगे होते हैं वह हमारी 90% जो आवादी है देश की ये कंज्यूमर है देश की और ये सबसे अधिक टेक्स देती है और उस टेक्स से देश में जो भी पैसा खटा होता लाकों करोर और वह पैसा देश के जो बजट में खर्च करने वाले अधिकारी हैं या नेता हैं या सरकारे हैं उसमें मुश्ली उनी का प्रभाव है अल्प जनों का जिनकों कहें हम 10% से भी कम है और उनी के जितने मीडिया हैं चाहे प्रेंट मीडिया हो चाहे लेक्टोन मीडिया हो तो चाहिए आपका किसी प्रकार का मीडिया, टीवी है, आपके सिन्यमा है, ये 99% उनीका भर्चस है और वो परचार का गवर्मेंट का बहुत बड़ा हिस्सा ले आते हैं, गवर्मेंट का जो हमारा बजट है वो नीके खाते में 90% जाता है बिलकर 99% जाता है और पैसा किसका ह बहुत संक्यक समाज OBC, CST, CST का उसके मीडिया के जो मालिक हैं वो वही अधिकांस लोग हैं और उसमें जो मीडिया में जो बहुत संक्यक मीडिया के लोग ही छोटे मोटे करमचारी कार करता हैं उनका सोसल भी होता है उनकी मज़ूरियों का फाइदा उठाय जाता है वो द प्रशेंट वाले करते हैं मीडिया में भी मालिक हैं अल्पजन अल्पजन जिनको सामान ने कह देते हैं तो इसलिए इस मीडिया को बहुत गहराई से समयना पड़ेगा और इसके लिए पूरे बिश्विस्तर पर जो सबसे विक्रिशित देश है अमेरिका उसने अपने देश में अफर्मेटिव एक्षन के द्वारा अफर्मेटिव एक्षन साहित गंगरेजी का सब्द है जो ग्रावीड लोग साहित कम पड़े लेकर उन्याज़ पर पाएं तो उसका हिंदी मेर्थ होता है सकारत्मक पहल सकारत्मक सोच यहीं जो सकारत्मक सब्द का मतलब होता है कि जो सबके लिए लाबदाएक सबके लिए हितकारी वो अफर्मेटिव एक्षन यहीं सकारत्मक सोच है जनकल्याणकारी समाजकल्याणकारी जबकि इसका जो निगेटिव अर्थ होता है वो कहिए का फर्मेटिव और निगेटिव तो निगेटिव का मतलब होता है जो समाज के लिए दुख़दाई हो तो हम दिटेल में सिलिए जा रहे हैं इस बात को कि किसी बात को जब तक गहराई से समझेगा नहीं आदमी तो उ और नबे परसेंट वालों का ही बजट इनके घरों में करोणों अर्वों की संख्या में जाता है जो कहिए के सामान निबर्ग के मेडिया के माले के हैं अल्प संख्यक बर्ग और वो सोशलाइट यहां भी बुरी तरह कर रहे हैं अमेरिका में 1950 से 60 तक वहां लूथर किंग मार्टिन जूनियर ने 50 से 60, 1950 से 60 तक एक बहुत बड़ा मुवमेंट ख़़ा किया अत्याचार अन्याय और इससे मोनोपॉली के बुर्द्ध जो कुछी लोग थे इनके हाथ में अमेरिकन अपना सत्ता थी और अमेरिकन लोग जो वहां के कठोर मेहनत करने वाले जो बलेक कईये या एसियन अफरीकन जो भी अलपसंक्याग लोग वहां थे उनका सुफ़र करते थे तो वहां अंदोलन चला 1950 से 60 में उसका जो बहुत बड़ा एक पड़ाम आया कि वहां के राश्पती थे उन लोगों पर भी उसका असर पड़ा और उनको मजबूर हो करके जारी करना पड़ा एक्त बनाना पड़ा और उसके बाद लगातार जो भी वहां का पंड जो भी वहां का अमेरिका का पंड जिसको हम दोग वहां की Central Government का फंड है उसमें सभी लोगों को इस्दारी मिली ठेकों में इस्दारी मिली, Employees को इस्दारी मिली, Media में इस्दारी मिली तो हमारे हाँ जो Electronic Media है, Print Media है, TV है, Cinema है इसमें हमारे सभी लोगों को पूरतर से इस्दारी मिलनी चाहिए और जब तक पूरी इस्सेदारी नहीं मिलेगी तब तक कोई नियाई की बात नहीं कही जा सकती है अब हमारे साथी लोग अधिकांस लोग हम देखते हैं कि जहां भी जाते हैं तो वो सत्ता के लोगों को गालियां देते कह लीजिए या विरुद करते हैं या उनकी बुराई करते हैं मिल नंदा करते हैं यह उस पहkeeper के कि नहीं उतरते हैं सानार बश्यवन का उसकी नहीं कोई कर नहीं तो यह जो भी अत्या चार सान्या carnव में हो रहा है। ये बहुत कड़ी बात है लेकिन सत्य बात है उनी लोगों को मैं कहना चाता हूँ कि आप अपने में ज्हांकिये, अपने में ज्हांकिये कोई बिंदू हो, हम लोग कई सालों से पूरा जीवर निसी में लगे हुए हैं और निसकर्स पर निकले हमारे लोग अपने को सुधारन बैठके एक्षन प्लान बनाएं कि हमको क्या करना है किन गाइडलाइन्स पर हमें काम करना है और जब हमारा जो एक्षन प्लान तयार होगा उसको लोग फालो करना पड़ेगा जब एक्षन प्लान ही नहीं है तो फालो क्या करेंगे और उस पर जब हम लोग पूरे देश के लोग काम करेंगे जुनेंगे तो सारी समस्याओं का समधान हो जाएगा